हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर rupesh patel, मैं वडोदरा गुजरात से हूँ। वडोदरा में हमारा सेंटर है Alpha Mind Healing. वहीं से हम मानसिक बीमारियों का इलाज करते हैं, जैसे डिप्रेशन, एंजाइटी, फोबिया और ओसीडी। फ्रेंड्स, आज के समय में हर व्यक्ति का एहसास बदल गया है। हर व्यक्ति एक अलग एहसास में जी रहा है और इस अलग एहसास की वजह है लॉकडाउन। जी हाँ, लॉकडाउन ने हर व्यक्ति का एहसास बदल दिया। कैसे? फ्रेंड्स, जो व्यक्ति पूरा दिन भागदौड़ करता रहता था, काम पे रहता था, अपने अलग-अलग काम में व्यक्ति बिजी रहता था, आज वो व्यक्ति अपने घर में बंद हो गया। कोई भी व्यक्ति नहीं जानता था कि व्यक्ति को इतने दिन अपने घर में ही बंद रहना पड़ेगा। फ्रेंड्स, इस लॉकडाउन ने सबका एहसास बदल दिया और इस बदले हुए एहसास में कुछ लोग बहुत पॉजिटिव हैं, खुश हैं, एंजॉय कर रहे हैं, मज़े कर रहे हैं और कुछ लोगों के लिए यह एहसास बहुत ही नेगेटिव रहा, दर्दनाक रहा, बहुत ही खराब एहसास रहा। लेकिन फ्रेंड्स, मेरे लिए लॉकडाउन का एहसास बहुत ही पॉजिटिव है। मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत एंजॉय कर रहा हूँ इन दिनों को। फ्रेंड्स, मुझे इसलिए अच्छा लग रहा है कि लॉकडाउन से पहले मैं बहुत बिजी था, मैं बहुत भागदौड़ करता था, पूरा दिन पेशेंट को देखना, पेशेंट को हैंडल करना, उसको एडमिट करना, उसको डिस्चार्ज करना, ऐसे बहुत तरह के काम पूरे दिन रहते थे। घर पे जाने के बाद भी बहुत कुछ काम करना पड़ता था, लेकिन आज बहुत रिलैक्स हैं, बिल्कुल समय को एंजॉय कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे लिए तो ये लॉकडाउन बहुत ही आशीर्वाद रूप साबित हुआ। फ्रेंड्स, अब ऐसे लोग हैं जिसके लिए ये समय बहुत ही बुरा है, खास करके जो लोग छोटा कारोबार कर रहे हैं, दुकान चला रहे हैं या मजदूरी कर रहे हैं, उसका कारोबार बिल्कुल बंद है, उसकी इनकम भी बंद हो चुकी है। इसके लिए ये समय बहुत ही बुरा समय है, दर्दनाक समय है। मैं ऐसे लोगों का दर्द समझ रहा हूँ, उसको बहुत ही दिक्कत हो रही है। फ्रेंड, ऐसे भी कई लोग हैं जो अपने परिवार से बिछड़ गए हैं। लोग अपने घर से बहुत दूर कोई काम के लिए गए थे, अचानक लॉकडाउन होने से व्यक्ति अपने घर पे नहीं पहुंच पाया। ऐसे कई लोग हैं जो अपने परिवार से अभी भी जुदा हैं, अभी भी अलग हैं, अभी भी अपने परिवार से दूर रहते हैं। फ्रेंड्स, मैं ऐसे लोगों की हालत को समझ रहा हूँ। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि गवर्नमेंट इसके बारे में कुछ कदम उठाए और जो लोग अपने परिवार से दूर हैं, किसी और शहर में फंसे हुए हैं, उसको जल्द से जल्द अपने शहर में लाए और अपने परिवार से मिलाएं। तो फ्रेंड्स, ऐसे लोगों के लिए ये समय बहुत मुश्किल है जो लोग बहुत ही बिजी थे, बहुत भागदौड़ करते थे, अपने कामकाज में हमेशा बिजी रहते थे। ऐसे लोगों के लिए ये समय बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि उसको भी अपने घर में अभी तो बंद ही करना है। वो चाहते नहीं है, फिर भी उसको जबरन अपने घर में ही रहना होगा। वो बाहर जाने के लिए बहुत तड़प रहे हैं, कब ये लॉकडाउन खुले और कब अपने काम पे हम चले जाएं।
लेकिन फ्रेंड्स, अभी ये लॉकडाउन खुलने वाला नहीं है। अभी अपने आप को इसी हालत में रखना ही होगा। आपको ये आदत नहीं होती है अपने आप को अपने घर में बंद करने की, लेकिन फिर भी आपने ये आदत डाल के आपने ये कर दिखाया। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें कई लोगों को ये दिक्कत होती है कि अपने घर में बंद रहकर करे तो करे क्या, कुछ देर के लिए तो कुछ कर सकते हैं, लेकिन पूरा दिन कहाँ बिताएं, किसके साथ बिताएं। तो फ्रेंड्स, ये आपके लिए बहुत अच्छा मौका है कि आप अपने परिवार के साथ समय बिताएं। आपने भी कोशिश की होगी अपने परिवार के साथ रहने की, लेकिन आप नहीं रह पाए। फ्रेंड्स, ऐसी कई सारी लेडी की शिकायत होती है कि मेरा हस्बैंड मेरे साथ नहीं रहता है, मेरा हस्बैंड मुझे टाइम नहीं देता है। इस लॉकडाउन से उसका ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया। उसका हस्बैंड अभी तो उसके साथ ही रहेगा जब तक लॉकडाउन ओपन नहीं होता है। फ्रेंड्स, ज़्यादातर लोग हमें ये शिकायत करते हैं कि सर हम समय कहाँ बिताएं, हम इतने फंस चुके हैं कि हम क्या करें, हमें समझ में नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको कुछ टिप्स देता हूं कि आप इस समय में क्या कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात कि आपके बहुत सारे काम पेंडिंग होंगे, आपके घर में ऐसे काम करने बाकी हैं जो आप कई समय से करना चाहते थे, लेकिन समय की कमी से आपने पूरा नहीं किया है। कई ऐसे काम हो सकते हैं, प्लम्बिंग का काम हो सकता है, इलेक्ट्रिशियन का काम हो सकता है, सफाई का काम हो सकता है। ऐसे कई सारे काम हैं जो आप करना चाहते थे लेकिन कर नहीं पाते थे। तो फ्रेंड्स, लॉकडाउन के दरमियान आपके पास पूरा मौका है कि आपके सारे पेंडिंग काम आप पूरा कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस समय के दौरान आप एक बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। आप अपनी फैमिली के साथ गेम खेल सकते हैं। गेम खेलने का मतलब वो नहीं, गेम खेलना नहीं, खेल खेलना। फ्रेंड्स, लॉकडाउन के दरमियान आप अपने मूवी के शौक को भी पूरा कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपने कई सारी मूवीज देखने के बारे में सोचा होगा, लेकिन टाइम की कमी से आप ये मूवी नहीं देख पाए। तो फ्रेंड्स, अभी आपके पास मौका है वो सारी मूवी देखने का जिसके बारे में आपने सोचा था। फ्रेंड्स, फ्री टाइम के दौरान आप आपकी पसंद के नए या पुराने गाने सुन सकते हैं। ऐसे।
मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा आ गया। मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा आ गया। मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा आ गया। जब नजर से मिलाई मजा
Friends, in short, lockdown के दरमियान आप बहुत कुछ नया कर सकते हैं, बहुत नया कुछ सीख सकते हैं, आप नई लैंग्वेज सीख सकते हैं, आप इंग्लिश सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आप पर डिपेंड करता है कि इस लॉकडाउन के समय को आप कैसे देख रहे हैं। आप इसे पॉजिटिव देख रहे हैं या उसे आप नेगेटिव देख रहे हैं। फ्रेंड्स, लॉकडाउन के इस समय को मैं बहुत पॉजिटिवली ले रहा हूँ। इस लॉकडाउन के समय में मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत एंजॉय कर रहा हूँ, मैं बहुत मज़े कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, लॉकडाउन के इस पीरियड में आपने एक बहुत अच्छी बात सीखी कि आप कई चीज़ों के बिना भी रह सकते हैं। फ्रेंड्स, कई लोगों की ये शिकायत थी कि मैं तो बाहर गए बिना नहीं रह सकता, मैं तो बिजनेस पर गए बिना नहीं रह सकता, मैं तो कामकाज के बिना नहीं रह सकता, मैं तो अपने आप को संडे को भी घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं तो होटल में खाए बिना नहीं रह सकता, मैं पानीपुरी खाए बिना नहीं रह सकता, मैं पिज़्ज़ा खाए बिना नहीं रह सकता, मैं गर्लफ्रेंड से मिले बिना नहीं रह सकता, मैं बॉयफ्रेंड से मिले बिना नहीं रह सकती। अब रहते हो या नहीं? रहते हो और अच्छी तरह से रहते हो। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि लॉकडाउन से आपने बहुत कुछ सीखा, बहुत ही अच्छा सीखा, आपने बहुत ही अच्छे एक्सपीरियंस किए हैं, उसको याद कीजिए और अपनी आने वाली जनरेशन को ये आप बताएंगे कि हमने भी 21 दिन का लॉकडाउन देखा है, हमने महसूस किया है कि 21 दिन सब कुछ बंद होता है तो कैसा महसूस होता है, इसमें कैसा अनुभव होता है। फ्रेंड्स, जैसा भी अनुभव रहा बहुत अच्छा रहा, शानदार रहा, मज़ेदार रहा। फ्रेंड्स, ये लॉकडाउन की स्थिति कब तक चलेगी इसके बारे में किसी को कुछ भी पता नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स, जब तक ये लॉकडाउन रहता है आप अपने घर में रहिए, खुश रहिए, एंजॉय कीजिए, फैमिली के साथ समय बिताइए, आप भी खुश रहिए और सबको खुश रखिए। Thank you, all the best, take care.